अगर आप भी इग्नू की जून 2024 टर्म एग्जाम में अपेयर होने वाले हैं तो ये वीडियो आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। आप सभी फर्स्ट ईयर, सेकंड ईयर और जो सेमेस्टर बेस्ड प्रोग्राम के स्टूडेंट हैं सभी के लिए ये वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेगी, बिकॉज आज मैं बात करने वाला हूँ ऐसे काम के बारे में जो आपको अभी कर लेना है। बिकॉज अगर आप अभी नहीं करते हैं लास्ट डेट से पहले तो यार आपके ना पूरा सिक्स मंथ बर्बाद हो जाएगा। जी हाँ, पूरा सिक्स मंथ एक अनफॉर्चुनेट आपको बैकलॉग देखने को मिल जाएगी। तो क्या करना है, कैसे करेंगे, आज की इस वीडियो में डिटेल में बात करने वाले हैं। अगर आप हमारे चैनल mindsoftechno पर पहली बार आए हैं, मेक श्योर आप चैनल को जरूर से सब्सक्राइब करें, साथ ही साथ सोशल मीडिया फॉलो करो, वहाँ पे अपडेट आपको मिलती रहेंगी। आई स्टैंड बिना किसी देरी के बात करते हैं कि करके सभी पॉइंट्स पर। First of all, examination form की ऑनलाइन विंडो क्लोज हो गई है, ऑफलाइन आप फिल कर सकते हैं, जो कि लास्ट डेट 25 मई है। अब यहाँ पे बात करते हैं जो आपको टास्क करना है यार, सबसे इंपॉर्टेंट है ये काम आपको अभी कर लेना है, बिकॉज अगर आप डिले करते हो लास्ट डेट ओवर हो जाती है तो यार आपके सिक्स मंथ टोटली लॉस हो जाएंगे और हो सकता है आपको फ़ाइन देके ये काम दोबारा कराना पड़े, लेकिन उसमें भी चांसेस कम रहते हैं। तो क्या है और कैसे करना है, आइए बात करते हैं। तो हम बात कर रहे हैं री रजिस्ट्रेशन जो कि ओपन हो चुके हैं July 2024 Session के लिए। हाँ, अगर आपका भी एडमिशन हुआ है July 2023 के अंदर किसी भी एनुअल मोड प्रोग्राम के अंदर, चाहे वो बैचलर डिग्री हो या मास्टर डिग्री, तो आपके लिए इम्पोर्टेंट है, आपको ये करना ही होगा। अगर आप ये नहीं करते तो यार आपका सिक्स मंथ टोटली लॉस हो जाएगा। दूसरा, वो सभी डिप्लोमा प्रोग्राम के स्टूडेंट, पीजी डिप्लोमा हो या डिप्लोमा प्रोग्राम हो, July 2023 वाले, आपके लिए तो कुछ नहीं है यहाँ पर, बिकॉज आपका वन ईयर का रहता है। हाँ, अगर टू ईयर का कोर्स है तो यार आपको करना होगा। वहीं जो सर्टिफिकेट प्रोग्राम है उनको भी यहाँ पे कुछ नहीं करना, बिकॉज आपका जो सर्टिफिकेट प्रोग्राम है वो जनरली सिक्स मंथ का रहता है और वन ईयर का, तो उसमें आपको कुछ भी नहीं करना है। ऑल राइट, इसके बाद में यहाँ पे, अ, जो मेन चीज़ है वो इंटरमीडिएट वाले सभी स्टूडेंट्स के लिए, चाहे आप final year sorry post graduate student हो या बैचलर डिग्री स्टूडेंट हो, आप सभी के लिए इंपॉर्टेंट है अगर आप इंटरमीडिएट के अंदर हैं तो, ठीक है, चाहे फर्स्ट ईयर हो या सेकेंड ईयर हो, आपके लिए इंपॉर्टेंट है। री रजिस्ट्रेशन करना क्यों ज़रूरी है और क्या होता है, आइए बात करते हैं। तो री रजिस्ट्रेशन का बेसिक मीनिंग होता है कि आप अपने आने वाले ईयर और सेमेस्टर के लिए इनरोल कर रहे हैं। यहाँ पे आप अपने नेक्स्ट ईयर और सेमेस्टर्स के लिए पेमेंट करते हैं, अपने आप को रजिस्टर्ड करते हैं कि हम नेक्स्ट ईयर में फाइनली आ चुके हैं। और देखो, इसको लेकर एक मिथ रहता है कि क्या हमारा तो यार एग्ज़ाम जून में है तो अभी करें या फिर एग्ज़ाम्स के बाद में ही होगा। तो देखो, इनका ना एक टाइम रहता है। अब जो टाइमिंग आप देखेंगे यहाँ पे गिवन है, अब ये विंडो ओपन हुई है एक मई को, लास्ट डेट है तीस जून, तो तीस जून से पहले पहले आपको कर लेना है। अगर आप इसके बाद में करेंगे तो यार आप कर नहीं पाएंगे अगर लास्ट डेट एक्सटेंड नहीं होती है तो।
और दूसरी बात यह है कि एग्ज़ाम से इसका कोई लेना देना नहीं है। मान लीजिए आपका एडमिशन हुआ जुलाई 2023 के अंदर फर्स्ट ईयर के अंदर, ठीक है, और आप जून 2024 के जो टर्म एग्जाम है उसमें अपेयर नहीं हो रहे, तो क्या आप सोचें कि नहीं नहीं री रजिस्ट्रेशन एग्जाम्स की बात करेंगे? नहीं, आप अभी कर लो, बिकॉज उसका बेनिफिट ये होगा कि आपका जो ईयर है ना वो बचा रहेगा। क्योंकि अगर आप अभी नहीं करेंगे तो दिसंबर के बाद यानी कि जनवरी वाले सेशन के लिए करेंगे तो सिक्स मंथ का गैप हो जाएगा, बिकॉज आपका री रजिस्ट्रेशन स्टार्ट होगा ना जुलाई से, तो आपका फर्स्ट जो सेकेंड ईयर है वो स्टार्ट हो जाए जुलाई 2024 से। आप सेकेंड ईयर के एग्ज़ाम जुलाई जून 2025 में दे पाएंगे। फिर आप थर्ड ईयर के लिए रजिस्टर्ड कर दोगे जुलाई 2025 के अंदर, तो आप थर्ड ईयर के एग्ज़ाम दे पाओगे। ऐसे ही मास्टर डिग्री के लिए भी रहेगा कि अगर आप री रजिस्टर्ड कर देते हैं अपने फाइनल ईयर के लिए जुलाई 2024, जिसकी लास्ट डेट 30 जून है, तो यार आप अपने एग्ज़ाम जो फाइनल ईयर के जून 2025 में दे पाएंगे। अगर आप नहीं करते हैं और ये सेशन चला जाता है, आप जनवरी 2025 में करते हैं, तो आपके जो एग्ज़ाम है ना फाइनल ईयर के, वो जाके होंगे दिसंबर में, ना कि जून में। सिक्स मंथ टोटली वेस्ट हो जाएगा, इसलिए कह रहा हूँ कि अभी कर दो। ओके, तो ये चीज़ें हैं, इसमें कैसे करना है उस पर भी बात करूंगा। ये चीज़ें हैं तो आपको क्लियर आउट हुई होंगी। यहाँ पे कुछ इंस्ट्रक्शंस दे रखे हैं, बेसिक इंस्ट्रक्शन है, जैसे कोर्स की जानकारी आप लोग अपने प्रोग्राम गाइड में ध्यान से समझेंगे, बाकी मैंने यहाँ पे क्लियर आउट किया है। अब देखो करने के प्रोसेस पे आते हैं जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट और काफ़ी इजी प्रोसेस है। आपको सिंपली यहाँ पे आई हैव रीड पे क्लिक कर देना है और यहाँ पे प्रोसीड फॉर री रजिस्ट्रेशन क्लिक करेंगे। आप इस पोर्टल पे आएंगे जो कि है IGNOU the people university student portal. अब इस पर अगर आपने रजिस्टर्ड नहीं किया है तो आप नहीं कर पाएंगे, पहले आपको रजिस्टर्ड करना है। रजिस्टर्ड कैसे करना है वो देखिए। रजिस्टर्ड करने के लिए आपको यहाँ पे प्रोग्राम कोड सेलेक्ट करना है, जो भी आपका प्रोग्राम कोड है, नेम डालना है जो भी आपका नेम है, और इनरोलमेंट नंबर यहाँ पे एंटर करेंगे, कैप्चा फिल करेंगे, सबमिट करेंगे। फिर जो आपका मोबाइल नंबर है, जो रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर है या ईमेल है, उस पर आएगा एक ओ टी पी, वो आप मेंशन करेंगे और अपनी जो आईडी पासवर्ड है उसे जनरेट करेंगे। बेसिकली पासवर्ड सेट करेंगे, बिकॉज आईडी आपकी जो यूज़र नेम है वो आपका इनरोलमेंट नंबर होता है। फिर बैक कर लेना है और इस पेज पे आ जाना है। इसमें आप लॉगिन करेंगे, पासवर्ड डालेंगे जो पासवर्ड आपने बनाया है, और कैप्चा फिल करके लॉगिन कर लेंगे। लॉगिन करने के बाद आपकी प्रोफाइल ओपन हो जाएगी, जिसमें आप री रजिस्ट्रेट कर पाएंगे अपने आप को। ओके, तो ये रहेगा पूरा प्रोसेस आपके लिए, ठीक है। इस तरह से आपको क्या करना है, री रजिस्ट्रेट करना है अपने नेक्स्ट ईयर और सेमेस्टर के लिए। जो बात मैंने अभी यूजी और पीजी वालों के लिए कही, वही सेम सेमेस्टर वालों के लिए भी है। अगर आपका न्यू एडमिशन जुलाई सॉरी जनवरी 2024 में हुआ है तो यार आपको सेकंड सेमेस्टर के लिए री रजिस्ट्रेट करना होगा। अगर आप नहीं करते हैं तो आपका भी सिक्स मंथ लॉस हो जाएगा।
और अगर आपने थर्ड सेमेस्टर के लिए कर रहे हो, जैसे जुलाई 2023 में आपका न्यू एडमिशन हुआ तो आप थर्ड सेमेस्टर के लिए करेंगे, राइट। या ऐसे स्टूडेंट जिन्होंने प्रीवियसली जो जनवरी 2024 के री रजिस्ट्रेशन थे उसमें नहीं कर पाए हैं, तो आप अभी कर दें, because आपका जो सिक्स मंथ है वो सेव रहेगा। अदरवाइज़ अभी भी नहीं करते हैं तो आपका सिक्स मंथ वन ईयर में कन्वर्ट हो जाएगा और वन ईयर पूरी वेस्ट हो जाएगी। तो समझ लो ये चीज़ आपको फॉलोअप करनी है, करना है और री रजिस्टर्ड अपने आपको नेक्स्ट ईयर और सेमेस्टर के लिए। होप कि आपको सारी पॉइंट क्लियर आउट होंगे। बाकी कोई भी अन्य क्वेरी है कमेंट बॉक्स में ज़रूर से मेंशन करें। साथ ही वीडियो पसंद आई तो लाइक एंड शेयर कर दें। सोशल मीडिया फॉलो कर लो ताकि वहाँ पे भी कोई अपडेट मिलती रहे। और हाँ, ऐसी और वीडियोस पाने के लिए चैनल को जरूर से सब्सक्राइब कर लें। मिलते हैं एक और अपडेट एक और नई वीडियो में। तो जय हिंद, जय भारत, बाय दोस्तों।